घर में अचानक से मेहमान आ जाए ना तो झटपट से बनाएँ ये टेस्टी सा नाश्ता जो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी है खाने में और बनाने में एकदम आसान सी रेसिपी है। हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज ना मैं आपके साथ एकदम टेस्टी और चटपटे से नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिससे आप कम तेल में बना सकते हो और खाने में इतना ज़्यादा लाजवाब होता है कि इसके आगे ना समोसे कचौरी सब फेल लगेंगे। तो चलिए फिर बिना देरी किए गेहूँ के आटे और आलू से ये टेस्टी सा नाश्ता बनाते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लेंगे और इस बाउल में हम यहाँ पे डालेंगे दो उबले हुए आलू। तो दो आलू को मैंने पहले ही उबाल के अच्छे से ठंडा होने के बाद में छील लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो आलू को डायरेक्ट ही हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, छोटे वाले ग्रेटर से है जो इस तरीके से कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहे तो पोटैटो मैशर से मैश भी कर सकते हो इस आलू को। यकीन मानिए दोस्तों, दो उबले हुए आलू थोड़े से गेहूँ के आटे से ना आप पूरे परिवार के लिए ढेर सारा नाश्ता बना सकते हो। तो अब इस नाश्ते को और भी ज़्यादा Healthy बनाने के लिए हम यहाँ पे थोड़ी सी पत्ता गोभी लेंगे। तो पत्ता गोभी को ना मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में काट के मिक्सी जार में थोड़ा चलाया, थोड़ा बंद किया, इस तरीके से किया ना तो ये थोड़ी चॉप हो गई अच्छे से। आप चाहे तो बारीक काट के भी ले सकते हो। थोड़ा हरा धनिया की पत्ती डालेंगे, साथ में हम यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो प्याज को आपको बारीक काट के यहाँ पे डाल लेना है। और साथ में हम यहाँ पे डालेंगे दो हरी मिर्च तीखे के लिए और थोड़ी सी मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च ली है, आधी से भी कम ली है, ये भी हम बारीक कट के डाल देंगे। और अगर आपके पास गाजर है तो यहाँ पे गाजर भी आप डाल सकते हो, जो सब्जियाँ आपको पसंद है इसमें ऐड कर सकते हो, जिससे आपका नाश्ता Healthy भी बनेगा और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी भी लगेगा। और अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से है जो मिक्स कर देंगे। तो पहले हम अच्छे से है जो इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे जिससे हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो स्वाद अनुसार है जो नमक डालेंगे, आधी चम्मच जितना लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हम कलर के लिए हल्दी पाउडर डालेंगे, आप चाहे तो हल्दी को स्किप भी कर सकते हो। थोड़ा सा हम यहाँ पे गरम मसाला डालेंगे, आप गरम मसाले की जगह है जो मैगी मसाला या फिर चाट मसाला भी ऐड कर सकती हो। थोड़ा सा कच्चा जीरा ऐड करेंगे और अब हम इसमें आधे नींबू का रस डालेंगे, इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। तो जैसे कि मैंने आपको कहा, अगर आपके पास नींबू नहीं है ना तो आप यहाँ पे चाट मसाला डाल लीजिए, फिर आपको नींबू का रस डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, उससे बहुत ही आपका नाश्ता टेस्टी बनेगा। और मैगी मसाला डाल रहे हो तो भी आप है जो नींबू को स्किप कर सकते हो और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाला, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नींबू का रस डाला है, इससे हमारी ये जो स्टफिंग है ना बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी। और बस अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर देंगे, आप चाहे तो चम्मच से या फिर हाथ से भी कर सकते हो। मगर ये आलू ना थोड़ी सी ज़्यादा इनमें है जो पानी है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाइंडिंग के लिए है जो दो चम्मच जितना चावल का आटा डाल देंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पे अरारोट का पाउडर डाल सकते हो या फिर कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हो। तो ज़्यादा नहीं डालना है, दो ही चम्मच जितना डालना है।
तो अगर आपने चावल का आटा या फिर कॉर्नफ्लोर ज़्यादा ऐड कर दिया ना तो फिर उसमें पाउडर जैसा है जो आपको खाने में लगेगा तो आपको यहाँ पे दो चम्मच जितना ही डालना है। और अगर आपके पास चावल का आटा भी नहीं है, कॉर्नफ्लोर भी नहीं है या फिर अरारोट पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे ब्रेड को पीस के भी डाल सकते हो, अगर आपको आलू थोड़े ज़्यादा गीले गीले लगे तो। मगर थोड़ा सा इस तरीके से डालेंगे ज़रूर बाइंडिंग के लिए, ताकि ये तेल में जाके बिल्कुल भी बिखरे नहीं। अच्छे से इस तरीके से मिक्स करके अब हम इसे रखेंगे साइड में। और अब हम यहाँ पे एक बाउल लेंगे और इस बाउल में हम यहाँ पे डालेंगे आधी कटोरी जितना गेहूँ का आटा। और साथ में इस नाश्ते को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए दो चम्मच जितना हम बेसन ऐड करेंगे, तो इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आप चाहे तो यहाँ पे है जो गेहूँ का आटे से भी बना सकते हो ये नाश्ता सिर्फ, और या फिर आप सिर्फ बेसन से भी बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दोनों चीज़ों को मिक्स करके लिया है। स्वाद अनुसार है जो इसमें नमक डालेंगे, थोड़ी सी हम अजवाइन डालेंगे क्योंकि हमने बेसन डाला है तो अजवाइन के साथ बेसन का टेस्ट भी अच्छा आएगा, साथ में ये डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इस तरीके से इसका है जो एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। तो घोल को हमें पतला नहीं बनाना है, गाढ़ा ही बनाना है। और अगर आप इस नाश्ते को सिर्फ गेहूँ के आटे से बना रहे हो ना तो फिर उसमें थोड़ी सी तिल ऐड कर दीजिए, थोड़े से आप यहाँ पे कलौंजी ऐड कर दीजिए, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करके और बाद में इसे मिक्स कर लीजिए। थोड़ी हरे धनिया की पत्ती भी ऐड कर सकती हो। तो मैंने यहाँ पे बेसन डाला है और गेहूँ का आटा, नमक और अजवाइन डाल के इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए बिना गुठलियों का है जो एक घोल बना लेना है। घोल को हमें गाढ़ा ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है, अच्छे से इसे फेंट लेना है इस तरीके से। तो ये देख सकते हो घोल अच्छे से है जो मैंने यहाँ पे फेंट लिया है, मिक्स कर लिया है, इसमें एक भी गुठलियाँ वगैरह नहीं रही है। तो चलिए घोल को साइड में रखेंगे ताकि आटा थोड़ा सा फूल भी जाएगा। तब तक हम क्या करेंगे, यहाँ पे हाथों के थोड़ा सा तेल लगाएंगे। जो हमने आलू का ये मिक्सचर बना के रखा है ना, जो ये डो बना के रखा है हमने, और इसको थोड़ा थोड़ा इस तरीके से लेंगे और इसकी हम इस तरीके से टिक्कियाँ बना लेंगे। आप चाहे तो इसे गोल गोल भी शेप दे सकते हो। तो मैं इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर से चपटा कर लूँगी। इस तरीके से बनाते जाएंगे और यहाँ पे एक प्लेट में रखते जाएंगे। तो डो ये थोड़ा सा चिपचिपा सा रहेगा, हाथों के चिपकेगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हाथों के तेल लगा लेना है, अच्छे से इसको है जो यहाँ पे शेप दे लेनी है। तो अगर आप चाहे तो और शेप में भी इसे बना सकती हो। तो मुझे ये टिक्कियों वाली शेप है बहुत ही आसान लगती है, ये झटपट से बन जाती है। और अब जो हमने ये घोल मिक्स करके रखा है ना, घोल के इसे एक बार अच्छे से है जो चम्मच से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद में अब हम यहाँ पे एक टिक्की इस तरीके से उठाएंगे और इसमें इस तरीके से दोनों तरफ से है जो अच्छे से कोट कर लेंगे। तो अच्छे से इसके ऊपर है जो इस तरीके से बेसन और जो ये घोल बनाया ना, इसकी कोटिंग होनी चाहिए। और इधर मैंने है जो पैन में है जो दो चम्मच इतना तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल हमारा हल्का गर्म है, इस तरीके से हम बस घोल में डिप करेंगे और पैन में यहाँ पे डालते जाएंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे डालेंगे ताकि ये बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ चिपके नहीं। अगर हमने इन्हें पास पास में डाल दिया ना तो फिर पलटने में दिक्कत होगी और ये एक दूसरे के साथ चिपक जाएंगे। तो जितने आपकी कढ़ाई पैन में आ जाए उतने ही डाल दीजिए। आंच को धीमी रखना है, इसे थोड़ी देर पकने देना है और चम्मच से ना इस तरीके से ना ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल डालते जाना है ताकि ऊपर की सतह है ना वो भी थोड़ी सी ड्राई हो जाए, ताकि पलटेंगे ना तो फिर बिल्कुल भी ये जो है एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं।
और जब ये नीचे से प्यारा सा आपको लगे कि कलर आ गया तो इस तरीके से चम्मच से इन्हें पलटी करा दीजिए। तो थोड़ा ना गरम तेल ऊपर की सतह पर ज़रूर से डालें ताकि पलटने में फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल भी ये मिश्रण है जो पैन कढ़ाई के लगेगा नहीं। तो बस इस तरीके से पलट के आँच को हम धीमी रखेंगे, दोनों साइड से अच्छे से अल्टे पलटी कराते हुए अच्छे से इनको पका लेंगे। तो दोस्तों, ये आपसे यहाँ पे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर से दबाएं ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप सबसे पहले देख पाए। और यहाँ पे ये देख सकते हो दोनों तरफ से अच्छे से सिक गया, बहुत ही प्यारा सा है जो कलर आ गया। तो अब हम इनको ऐसे निकाल लेंगे। बहुत ही कम तेल पीते हैं, ज़्यादा ये तेल नहीं पीते हैं। थोड़े से तेल में इतना सारा हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। इसे आप टमाटर केचप या इमली की चटनी के साथ एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।